हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज दिनांक 16 अक्टूबर 2024 है और आज आपका Bihar Beltron DEO first shift का दोस्तों पेपर समाप्त हो चुका है। दोस्तों आज के एग्जाम में यानी कि First Shift के पेपर में जो क्वेश्चंस आपके पूछे गए थे डिट्टो हम उसी तरह के क्वेश्चनों का आज यहाँ पे सटीक एनालिसिस करने वाले हैं और उसका सटीक रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों अभ्यर्थियों के द्वारा बताया गया कि आज के एग्जाम में जो आपके ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे गए थे M S Excel, M S PowerPoint, M S Word, M S Office के इन सभी तमाम टॉपिक्स जो दिए गए हैं यहीं से आपके पूछे गए थे और आपके बेसिक कंप्यूटर नॉलेज से क्वेश्चंस को आपका पूछा गया था। तो दोस्तों हम उन्हीं सभी क्वेश्चनों का यहाँ पे सटीक रिव्यू करने वाले हैं। तो चलिए बिना कुछ देरी किए हुए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट की हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों के बीच इसको जरूर शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ एक लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पूरे डिटेल्स डिस्कशन करने के बाद उन सभी क्वेश्चनों का यहाँ पे हम सटीक आंसर आपको बताने वाले हैं। दोस्तों अगर आपका एग्जाम आने वाले किसी भी एग्जाम डेट में है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखेगा और ये दोस्तों नोट कीजिएगा कि Bihar Beltron DEO किस तरह से प्रश्न आपका एग्जाम में पूछ रहा है। तो चलिए बिना कुछ देरी के हुए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आपका एक्सेल से पूछा गया था। देखिए कैसा क्वेश्चन आपका पूछा गया था। सेल स्टाइल मेनू को एम एस एक्सेल 2016 में किस मेनू में सिलेक्ट किया जा सकता है। आपको बताना है कि सेल का जो स्टाइल होता है वह एक्सेल में आपको किस मेनू से आपको उसको सिलेक्ट किया जा सकता है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है आपका, इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन जो दिया गया था फार्मूला, होम, रिव्यू, इंसर्ट दिया गया था। तो इस क्वेश्चन के अगर दोस्तों यहाँ पे हम राइट आंसर की बात करें तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका होम मेनू। ठीक है, ये जो आपका सेल का स्टाइल होता है ये आपका होम मेनू के अंतर्गत यहाँ पे आपका पाया जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले इसी क्वेश्चन को घुमाकर कि सेल स्टाइल एमएस एक्सेल के किस ग्रुप में पाया जाता है, स्टाइल ग्रुप, क्योंकि यहाँ ये जो आपका नीचे दिया गया ये आपका स्टाइल ग्रुप होता है, यही जो आपका सेल का स्टाइल होता है इसी के बाद चल रही है। ठीक है, कि यह आपका कहाँ पे पाया जाता है, तो यहाँ पे आपका मेनू पूछा गया यानी कि टैब पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर आपका दोस्तों हो जाएगा होम। अगर आपसे ग्रुप पूछा जाए तो आप स्टाइल ग्रुप बता सकते हैं। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन कौन से आपका इसके अंतर्गत ग्रुप पाए जाते हैं, उसमें क्या क्या फंक्शंस पाए जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन एक आपका पूछा गया था, इस टाइप का क्वेश्चन आपके पावर पॉइंट से क्वेश्चन आया हुआ था। देखिए कि एमएस पावर पॉइंट 2016 में इंसर्ट मेनू में निम्नलिखित में कौन सा प्राप्त आपका नहीं किया जा सकता है। आपको बताना है कि इंसर्ट मेनू के अंतर्गत आपको कौन सा फंक्शन जो आपका प्राप्त नहीं किया जा सकता है पावर पॉइंट में। ऑप्शन दिया गया chart, animation, smarter, text box. ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम राइट आंसर की दोस्तों बात कर लें तो राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों आपका एमिनेशन। ठीक है, एमिनेशन।
यहाँ पे दोस्तों चार्ट पाया जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं चार्ट, ठीक है, जो आपका इलेक्ट्रिशन ग्रुप के अंतर्गत आपका चार्ट पाया जाता है। स्मार्ट आप जो विकल्प होता है वो भी आपका इलेक्ट्रिशन ग्रुप के अंतर्गत पाया जाता है, जो कि आपका यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद टेक्स्ट बॉक्स जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, टेक्स्ट बॉक्स जो आपका टेक्स्ट के अंतर्गत पाया जाता है, ग्रुप के अंतर्गत, वहाँ पे आपका टेक्स्ट बॉक्स पाया जाता है, लेकिन एनिमेशन जो आपका नहीं पाया जाता है इसके अंतर्गत, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, एनिमेशन। बाकी आप कौन कौन से विकल्प कहाँ पाए जाते हैं आपको स्क्रीनशॉट में दिखाई दे रहा होगा, आप लोग उसको नोट कीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। इससे पहले दोस्तों अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों के बीच इसको जरूर शेयर कर दीजिए। एक और दोस्तों बात की, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए और या आपको इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल में ऐड हो जाएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से जाकर पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि हमने पहले से वहाँ पे डाल रखे हैं। चलिए यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन आपका कैसा पूछा गया था। दोस्तों यह वीडियो उन अभ्यर्थियों के लिए ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है जिनका एग्जाम आने वाले भी एग्जाम डेट्स में, क्योंकि ये जो आपका एग्जाम है वो लास्ट 28 अक्टूबर तक दोस्तों आपका ये एग्जाम चलने वाला है, ठीक है। देखिए यहाँ पे एम एस एक्सेल 2016 में निम्न में किस टैब में फ्रीज पैन का विकल्प आपका चुना जा सकता है। आपको बता दें कि फ्रीज पैन का जो विकल्प है वो एम एस एक्सेल में किस टैब से आपका पाया जाता है। जो आपके ऑप्शंस दिए गए थे फार्मूला, डेटा, इंसर्ट और व्यू। तो इस क्वेश्चन के अगर हम राइट आंसर की अगर हम बात कर रहे हैं तो हो जाएगा आपका व्यू, क्योंकि व्यू के अंतर्गत ही आपका दोस्तों व्यू मेनू के अंतर्गत ही आपका क्या पाया जाता है दोस्तों, फ्रीज पैन पाया जाता है, ठीक है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रीज पैन। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि फ्रीज पैन जो होता है आपका किस ग्रुप के अंतर्गत पाया जाता है, तो ग्रुप का अगर पूछे तो आपका विंडोज ग्रुप आपको आंसर में बताना है, ठीक है। और यहाँ पे आपका पूछा गया कि किस टैब में यानी कि मेनू में पूछा गया, तो आपका ये व्यू मेनू के अंतर्गत पाया जाता है। राइट आंसर यहाँ पे दोस्तों आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, व्यू। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन जो आपका पूछा गया था इस तरह के प्रश्न आपके पावर पॉइंट में पूछा गया था, पावर पॉइंट से कि पावर पॉइंट में एक बार में सभी स्लाइड को देखने के लिए निम्न में किसका उपयोग दोस्तों यहाँ पे किया जाता है। आपको यहाँ पे बताना है कि पावर पॉइंट के स्लाइड को देखने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। ऑप्शन है slide sorter view, reading view, nose note space view यानी कि स्लाइड शो व्यू। तो राइट आंसर की दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात कर ले तो हो जाएगा आपका स्लाइड का सॉर्टर व्यू, ठीक है, स्लाइड सॉर्टर व्यू इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, जो कि आपके व्यू मेनू के अंतर्गत यहाँ पे पाया जाता है। व्यू मेनू के अंतर्गत अगर प्रेजेंटेशन व्यू जो आपका ग्रुप होता है यहीं पे आपका स्लाइड सॉर्टर व्यू यहाँ पे पाया जाता है। इसी की मदद से हम दोस्तों एक बार में सभी स्लाइड्स को देख सकते हैं, यानी कि छोटे छोटे बॉक्सों में आपका ओपन हो जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी इसको जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी यहाँ पे कुछ हेल्प मिल सके। एक्सेल से क्वेश्चन है कि एक्सेल 2016 स्प्रेडशीट में रिक्त सेल्स कक्षों को सम्मिलित करने के उपयुक्त चरणों की पहचान करें, ठीक है, आपको चरणों की उसमें पहचान करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि होम टैब पर सेल ग्रुप में इंसर्ट के बाद एरो पर क्लिक करें तथा इंसर्ट सेल में इस पर क्लिक करें। क्वेश्चन पूछे थे कि स्प्रेडशीट में रिक्त सेल्स को सम्मिलित करने का चरण क्या है, तो यही आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर जो आपका तीन में दिया गया यही आपका राइट चरण हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कैसा पूछा गया था, रन डायलॉग बॉक्स का उपयोग करके एमएस वर्ड को शुरू करने के लिए किस कमांड का उपयोग दोस्तों किया जाता है, यानी कि डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए किस कमांड का शुरू किया जाता है। तो यानी कि win word dot win word dot E X E, ठीक है, का आपका रन कमांड का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन की यहाँ पे अगर हम बात करें तो देखिए एमएस वर्ड 2016 की तालिका में सेलों की सीमाओं को देखने के लिए प्रयुक्त चरणों का सही क्रम क्या है। आपको यहाँ पे बताना है कि एमएस वर्ड 2016 की तालिका में सेलों की सीमाओं को प्रयुक्त चरण आपका यहाँ पे क्या है। तो इसका राइट आंसर की हम दोस्तों बात करें तो यहाँ पे सिलेक्ट टेबल, सिलेक्ट टेबल के बाद टेबल टूल्स, इसके बाद यहाँ पे डिजाइन, इसके बाद यहाँ पे आपका बॉर्डर। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सभी क्वेश्चनों का यहाँ पे हम पूरे डिटेल से डिस्कशन के साथ आपको उसका आंसर बताने वाले हैं। तो आपका एग्जाम अगर आने वाले किसी भी एग्जाम में तो यहाँ से चार से पांच क्वेश्चन इस बेस पे जरूर पूछ लिए जाएंगे, तो इसलिए आप लोग के लिए वीडियो पूरा इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। इस बेस से आपके क्वेश्चंस मैच करेंगे। देखिए एमएस एक्सेल में निम्नलिखित में कौन सा फार्मूला मेनू में फंक्शंस की श्रेणी आपका नहीं है, ठीक है। आपको बताना है कि एमएस एक्सेल के निम्नलिखित में से कौन जो आपका फार्मूला का मेनू होता है उसके फंक्शन का श्रेणी आपका नहीं होता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि फार्मूला का मेनू ये जो होता है आपका फार्मूला टैब के अंतर्गत पाया जाता है, जो आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा फंक्शंस लाइब्रेरी। यहाँ पे देख सकते हैं डेट एंड समय, यहाँ पे देखे टाइम एंड डेट, ठीक है। इसका बीटीए दिया गया, बीटीए, बीटीए, ठीक है, बीटीए बीसी के अंतर्गत होता है। इसका इंग्लिश मीनिंग शायद कंफ्यूजन में है। लॉजिकल देखिए, लॉजिकल दोस्तों यहाँ पे दिया गया तो लॉजिकल यहाँ पे आपका दिया गया, लेकिन पाइवट टेबल जो होता है इसके अंतर्गत आपका नहीं पाया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका लिए हो जाएगा पाइवट टेबल। दोस्तों वित्तीय का इंग्लिश क्या होता है, आप लोग इंग्लिश मीनिंग थोड़ा आप लोग कमेंट्स में बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं कि ए और बी दो कंपनियां हैं, इनके सेल डाटा को हमें तुलना करने के लिए एक स्लाइड में प्रस्तुत करना है। इस कार्य के लिए हमें निम्नलिखित में से किस फंक्शन का उपयोग किया जा सकता है, यानी कि इस कार्य को करने के लिए हमें कौन से फंक्शन का उपयोग किया जा सकता है। तो इस फंक्शन के करने के लिए हमें सेक्शन, ठीक है, सेक्शन का इसका उपयोग करेंगे तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि दोस्तों सेक्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं कैसा पूछा गया था कि निम्नलिखित में कौन ऑपरेटिंग सिस्टम की कार्यात्मकता से सबसे अधिक निकटता से संबंधित है। आपको बताने कि ऑपरेटिंग सिस्टम की कार्यात्मकता से अधिकतम निकटतम से संबंधित है। हार्डवेयर है, असेंबलर है, फर्मवेयर है या आपका कर्नेल है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम राइट आंसर की बात कर ले तो यहाँ पे हो जाएगा आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि कर्नेल, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसी सिलेक्टेड आइटम को मॉडिफाई यानी कि संशोधित करना है तो हमें डैश कुंजी का उपयोग का प्रयोग करते हैं, यानी किसी भी वर्ड को सिलेक्टेड आइटम्स को हमें मॉडिफाई यानी कि संशोधित करना है तो हमें शिफ्ट प्लस एरो का उसका उपयोग किया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर यानी कि शिफ्ट प्लस एरो के साथ करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि कमांड मोड से किसी सॉफ्टवेयर को ऑन या इंस्टॉल अनइंस्टॉल करने के लिए पहला कमांड क्या होता है, यानी कि उसको हटाना अनइंस्टॉल करना, ठीक है। तो उसके लिए डब्ल्यू एम आई सी होता है। पहला कमांड उसको दोस्तों डब्ल्यू एम आई सी होता है। एक क्वेश्चन दोस्तों आपका अच्छा क्वेश्चन है, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेल मर्ज से क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ से आपके एग्जाम में दो तीन क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में पूछ ले जाते हैं। तो ये दोस्तों टॉपिक जो है मेल मर्ज वाला आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। तो क्वेश्चन देखिए कि मेल मर्ज किसी लिस्ट, सूची यानी कि दस्तावेज डिजाइन के संयोजन की प्रक्रिया है जो सूची में प्रत्येक प्रविष्ट के लिए दस्तावेज की कई प्रतियां बनाने की प्रक्रिया है। इस सूची को आपका डैश कहा जाता है। तो इसको दोस्तों आपका डेटा का सोर्स कहा जाता है, ठीक है। ये सभी चीज को आपका डेटा सोर्स कहा जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, डेटा सोर्स। देख सकते हैं अगला क्वेश्चन कि एक्सेल में किस फंक्शंस का उपयोग करके डुप्लीकेट मानों को हाईलाइट किया जा सकता है, यानी कि कौन सा आपका फंक्शन है जिसमें हम डुप्लीकेट को हाईलाइट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपका एक ही है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग, ठीक है। कंडीशनल फॉर्मेटिंग के द्वारा हम किसी भी डुप्लीकेट को हाईलाइट कर सकते हैं एक्सेल में। अगला क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं, पावर पॉइंट से पूछा गया था कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में अगली स्लाइड पर जाने के लिए समय अंतराल को ठीक करने के लिए किस मेनू का उपयोग किया जाता है, यानी कि समय के अंतराल जो आपका उसको सही करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में, रिव्यू का, इंसर्ट का, डिजाइन का, ट्रांजिशन का। तो यहाँ पे अगर इस क्वेश्चन के राइट आंसर की अगर हम बात कर लो तो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी कि ट्रांजिशन, ठीक है। यहाँ पर ट्रांजिशन का प्रयोग करते हैं समय के अंतराल को सही करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं, अच्छा क्वेश्चन है कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में एंड ए न्यू हार्डवेयर मानी एड ए न्यू हार्डवेयर विकल्प कहाँ आपका मिलता है। आपको ऑपरेटिंग सिस्टम में एड ए न्यू हार्डवेयर का जो आपका विकल्प होता है वो आपका मिलता है कहाँ पे, आपको बताना है, टास्क बार में मिलता है या मेनू बार, कंट्रोल पैनल या आपका मेन मेनू में। तो ये जो आपका मिलता है दोस्तों एड ए न्यू आपका हार्डवेयर आपका कंट्रोल पैनल में मिलता है। तो राइट आंसर आपका दोस्तों हो जाएगा कंट्रोल पैनल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एम एस पावर पॉइंट दो हज़ार सोलह के किस मेनू में आपका न्यू जो स्लाइड का विकल्प उपलब्ध होता है। न्यू स्लाइड जो होता है आपका होम टैब में देखने को मिलता है, होम टैब, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, अच्छा क्वेश्चन है कि विंडोज एक्सपी में एक फाइल को हटाने के बाद हमें पुनः कहाँ से प्राप्त होता है, यानी कि विंडोज एक्सपी में हम किसी चीज को डिलीट कर देते हैं तो अब पुनः हम उसको कहाँ से जाकर उसको फिर से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन दिया गया रिसाइकल बिन से, भविष्य के लिए सेंड फोल्डर से, ट्रैश फोल्डर से या डिलीट आइटम्स फोल्डर से। तो जो भी चीज हम किसी विंडोज एक्सपी में हम डिलीट करते हैं वह जाके हमें दोस्तों रिसाइकल बिन से हम फिर से उसे पुनः प्राप्त कर सकते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, यानी कि रिसाइकल बिन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन आपका अच्छा क्वेश्चन कि एप्लीकेशन विंडोज के शीर्ष पर स्थित वो बार जो एप्लीकेशन प्रोग्राम का नाम दिखाता है उसे डैश कहा जाता है। यानी कि एप्लीकेशन विंडोज के शीर्ष पर जो स्थित एप्लीकेशन प्रोग्राम का नाम दिखाता है उसे क्या कहा जाता है। आपको बताना है कि टास्क बार कहा जाता है, स्टेटस बार, टाइटल बार और आपका नेम बार। ठीक है, तो जो प्रोग्राम को दोस्तों दिखाता है उसे हम टाइटल बार कहा जाता है। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि टाइटल बार। ठीक है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर तीन में यहाँ पे दिया गया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं कि निम्नलिखित में कौन सा एम एस एक्सेल 2016 एक प्रकार का चार्ट आपका नहीं है, यानी कि एम एस एक्सेल 2016 का एक प्रकार का आपका चार्ट नहीं है। आंसर हो जाएगा आपका पाई चार्ट, सॉरी सॉरी ऑप्शन में दिया गया आपका pie chart, text box chart, line chart या आपका बार चार्ट। तो यहाँ पे नहीं है तो उसका बात हो जाएगा आपका टेक्स्ट बॉक्स चार्ट, यहाँ पे इसका राइट आंसर आपका दोस्तों हो जाएगा। तो दोस्तों ये था कुछ आज के एग्जाम में इसी तरह के पूछे गए प्रश्न। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों एक आखिरी बात, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए या आपका इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में आइए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जाकर इसको प्राप्त कर सकते हैं। तो thanks for watching this video, मिलता है फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।